हेलो नमस्कार, स्वागत है आप सभी का the knowledge guru के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। यहां पर आप सभी के लिए मुख्यमंत्री कार्यालय हरियाणा की ओर से एक बड़ी खुशखबरी आ गई है। हरियाणा सरकार ने अभी-अभी लिया है एक नया निर्णय। यहां पर आपको बताएंगे किसानों के लिए भयंकर खुशखबरी है। मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से शेयर करने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो को आपको शुरू से अंत तक ज़रूर देख रहे हैं। अगर आप पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को अभी आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए और बेल आइकन होगा उसको भी प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट वीडियो मिलते रहें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो जैसा कि बड़ी खुशखबरी क्या है देखते हैं। यहाँ पर केंद्रीय मंत्री रतनलाल कटारिया ने संकेत दिया है कि रबी फसलों की एमएसपी यानी न्यूनतम समर्थन मूल्य सरकार बढ़ाएगी, हरियाणा के किसानों को होगा लाभ। जी आप सभी लोग देख रहे हैं, ये बैठक की थी, प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, इन्होंने इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया है। तो इसमें क्या बताया है देख सकते हैं। केंद्रीय जल शक्ति राज्य मंत्री रतनलाल कटारिया ने आज यानी सोमवार को संकेत दिया है कि केंद्र सरकार अक्टूबर के पहले माह में रबी की फसलों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य बढ़ाएगी। इससे हरियाणा और पंजाब के किसानों को भी लाभ होगा। कटारिया ने कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार जब रबी की फसलों की सरकारी खरीद के लिए एमएसपी बढ़ा देगी तो किसान आंदोलन भी समाप्त हो जाएंगे। तो और यहाँ पर क्या कहा है रतनलाल कटारिया ने, देख लेते हैं। रबी की फसल का एमएसपी बढ़ने के साथ ही खत्म हो जाएगा किसान आंदोलन, ये कहा है इन्होंने। आपको बता दें, देख सकते हैं एमएसपी या मंडी व्यवस्था पर अभी तक किसानों के बीच कांग्रेस का भ्रामक प्रचार खत्म होने में सिर्फ 10 से 15 दिन का समय लगेगा। आपको बता दें, कटारिया नई दिल्ली स्थित हरियाणा भवन में आयोजित प्रेस वार्ता के दौरान संसद में पारित हुए कृषि विधेयकों को किसान हित में बताया है। कटारिया के साथ हरियाणा से भाजपा सांसद नायब सैनी भी मौजूद रहे हैं। और इसमें क्या कहा है, किसानों के हर भ्रम को तथ्यों से दूर करेंगे भाजपा सांसद। आप सभी लोग देख सकते हैं, जो केंद्रीय जल शक्ति राज्य मंत्री रतनलाल कटारिया हैं, उन्होंने कहा है कांग्रेस कृषि विधेयकों को लेकर किसानों के बीच भ्रामक प्रचार कर रही है। इन सभी भ्रम और गलत का प्रचार भाजपा सांसद तथ्यात्मक जवाब देने के लिए किसानों के बीच जाएंगे। भाजपा के सांसद तथ्यों से किसानों की आशंकाओं को दूर करेंगे। उन्होंने ये भी बताया कि कृषि विधेयकों से किसानों की आमदनी दोगुनी करने का रास्ता साफ हो गया है। कटारिया ने साफ किया कि कृषि विधेयकों में ऐसा कोई प्रावधान नहीं है जिससे मंडी व्यवस्था और एमएसपी खत्म हो जाए। तो यहाँ पर बात कही है एमएसपी बढ़ाने के लिए रबी फसल की, जो कि अक्टूबर में यहाँ पर बढ़ाई जाएगी। आपके लिए बड़ी खबर है, आप सभी लोग देख सकते हैं।
तो ये मेरे द्वारा जानकारी दी हुई कैसी लगी? अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर पहली बार चैनल पर हैं तो चैनल को भी आप सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए। धन्यवाद, जय हिंद।